आज सब शुरू करेंगे सिंपल एंड compound interest के टॉपिक को। अगेन ये अपने परसेंटेज का ही एक एप्लीकेशन है, उससे से जुड़ा हुआ कंसेप्ट है। कुछ इसके लॉजिक हैं, कुछ सॉल्व करने के तरीके हैं, कुछ कुछ एक्स्ट्रा फॉर्मूले हैं जो कि एड ऑन हो जाते हैं, लेकिन चीज़ क्या है बेसिकली परसेंटेज का ये एप्लीकेशन है। तो जो जो चीज़ें परसेंटेज में सीखी हैं, चाहे वो fraction percentage to fraction conversion हो या जो भी उससे रिलेटेड कंसेप्ट है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर भी हम लोग यूज़ करेंगे। अब सिंपल और compound interest से जुड़े जो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, या फिर कह सकते हैं सबसे पहली चीज़ अंतर आती है दोनों में अंतर क्या है ना, सिंपल और compound interest में। तो आपको अच्छी तरह से पता है जो भी डिफरेंस है दोनों के बीच में, उसे हम एक लाइन में अगर लिखना चाहें तो वो हो जाएगा interest on interest, interest on interest, ब्याज पे मिलने वाला ब्याज, interest on interest. Interest on interest कहाँ पर मिलता है हमें? केवल compound interest में मिलता है। जैसे बैंक में अगर अपन पैसा जमा करते हैं सेविंग्स में या फिक्स्ड डिपॉजिट में, तो वहां पे हमें compound interest पर पैसा मिल रहा होता है कि जो भी इंटरेस्ट वहां पे निकल के आता है बैंक उस पर भी आपको और इंटरेस्ट देगी। लेकिन simple interest में ऐसा नहीं होता। Simple interest में क्या होगा, जो भी आपको इंटरेस्ट मिलेगा वो केवल प्रिंसिपल पर मिलेगा। सो सिर्फ प्रिंसिपल पर मिलेगा, तो इस वजह से simple interest में जो प्रिंसिपल है वो हमेशा सेम रहेगा। अगर आपने, अगर किसी व्यक्ति को अगर आपने सौ रुपये अगर उधार पे दिए और आपने कहा कि चलो मैं तुम्हें simple interest ही चार्ज करूंगा, तो अगर आपने दस परसेंट के हिसाब से रखा तो आप एक साल के बाद उससे दस रुपये लोगे, दूसरे साल के बाद फिर आप दस ही रुपये लोगे, तीसरे साल के बाद फिर आप दस ही रुपये लोगे, क्योंकि आपका जो प्रिंसिपल है पहले साल के लिए वो भी सौ रहेगा, दूसरे साल के लिए भी आपका प्रिंसिपल सौ रहेगा, तीसरे साल के लिए भी आपका प्रिंसिपल सौ रहेगा। ये केस को अपना simple interest का, यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट नहीं मिलता, ये मिलता है अपने को compound interest में। अगर यहाँ पर अगर देखें, अगर सौ ही रुपये अगर आप compound interest पे देते, अगर सौ रुपये आप compound interest पे देते तो पहले साल आप उससे दस रुपये वसूलते इंटरेस्ट के तौर पे, इस तरह से आप लेते। या अगर वो दस रुपये नहीं देता तो आप उसको क्या करते, अपने प्रिंसिपल में जोड़ देते कि अगले साल अब जो नया प्रिंसिपल हो जाएगा वो एक सौ दस, फिर आप इसका दस परसेंट निकालोगे वो आप दोगे, मतलब अगले साल के लिए आपका ये हो जाता ग्यारह। अगर वो तब भी नहीं देता तो फिर आप क्या करते, उस उस, उस इंटरेस्ट को फिर आप जोड़ लेते कि अगले साल का जो आपका हो गया एक सौ इक्कीस, अब आप इस पे दस परसेंट इंटरेस्ट दोगे तो वो हो जाता इस तरह से। तो यहाँ पे आप देखो ये चेंज नहीं हो रहा है, यहाँ पे ये चेंज हो रहा है, इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट मिल रहा होता है। तो यहाँ पे ये जो एक्स्ट्रा आ रहा है वन, ग्यारह को लिख सकते हैं टेन प्लस वन, तो दस तो सौ की वजह से आ रहा है, वो जो एक एक्स्ट्रा कहाँ से आ रहा है, वो यहाँ पे जो हंड्रेड प्लस टेन है, वो दस का हमें दस परसेंट निकालना पड़ रहा है, वो होता है एक, इसलिए वो यहाँ पे जुड़ता जा रहा है। तो ये हो गया अपना कंसेप्ट इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट का, तो वो मिलता है अपने को compound interest पे।
इसी की वजह से यहाँ पे थोड़ा सा compound interest की चीज़ें डिटेल में हो जाती है, थोड़ा सा डीप में हो जाती हैं, इसमें और बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी। कंपाउंडिंग ईयरली है, हाफ ईयरली है, क्वार्टरली है, उसमें बहुत सारे फिर केसेस बनेंगे। खैर उनको बाद में देखेंगे। सबसे इनिशियली अपना कंसेप्ट ये है। तो एक चीज़ अपने को बस ये समझनी है, हमेशा simple interest से जब भी हम ट्रीट करेंगे तो भले ही ना लिखा हो फिर भी हमें पता होना चाहिए at the back of the mind कि प्रिंसिपल हमेशा सेम रहेगा। तो चाहे रेशो हो या कुछ भी दिया हो, अलग अलग कि दो साल में प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशो ये था, पाँच साल बाद प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशो ये हो गया, तो हमें ये पता होना चाहिए कि चाहे पाँच साल बाद हो, दस साल बाद हो, बीस साल बाद हो, जो पहले साल प्रिंसिपल था दस बीस पंद्रह साल बाद भी प्रिंसिपल मेरा वही रहेगा। ये केस हुआ simple interest का। अब ये जो छोटे छोटे कंसेप्ट्स हैं, बेसिक्स I hope आपको पता ही होंगे, नहीं पता है तो बेसिक वाली क्लास पहले भी डेडिकेटेड थी उस पर। थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं बस इन्हीं कंसेप्ट्स को ना, उनमें से थोड़ा सा एक कुछ कह सकते हैं कि ऑफ बीट क्वेश्चंस थोड़े थोड़े से दिख सकते हैं, या कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कि हो सकता है पहले पूछे जाते थे, अब रिसेंट में नहीं आ रहे हैं, लेकिन फिर से वो रिपीट हो जाएं, क्योंकि कोई नया कंसेप्ट तो इस पर बनेगा नहीं, कंसेप्ट तो बिल्कुल फिक्स है, क्वेश्चन की लैंग्वेज बदल सकती है, थोड़े थोड़े से टाइप बदल सकते हैं। तो हर बार क्या होता है, जब भी कोई भी एग्जाम होती है उसका जो पैटर्न, जिसको बोलते हैं एग्जाम का पैटर्न, एग्जाम का पैटर्न, एक एक पैटर्न एक थोड़ा थोड़ा सा फॉलो हो रहा होता है, फिर वो उसमें कुछ ब्रेक आता है, कुछ नया आ जाता है। नया आने का मतलब हो सकता है कि पाँच साल पहले जो सवाल थे वो अब आने लग जाएं, और क्योंकि अब हर कोई दस साल तो एग्जाम कोई देता नहीं है, तो जो आज से एग्जाम देना शुरू कर रहा है वो ये कहेगा कि यार नए पैटर्न के सवाल आ रहे हैं, जबकि वो नया पैटर्न है नहीं, वो दस बीस साल पहले भी ऐसे ही पूछे जाते थे। तो थोड़ा सा उसके सारी चीज़ें अपने को क्लियर करते चलनी। सबसे पहले ये वाला सवाल, जस्ट थोड़ा सा कंसेप्चुअल क्लैरिटी इन सवालों से बनेगी। एक बार खुद से ट्राई करो, क्या है ये, कैसे करते हैं इसको। आप कह रहे हो ऑप्शन सी, बहुत सही, तेजी से कैलकुलेट किया। क्या इसमें बेसिक हमें देखना पड़ता है, अगर काउंटिंग की बात करें, कौन सा दिन काउंट करेंगे, कौन सा दिन काउंट नहीं करेंगे। अगर तीन मार्च, अगर तीन मार्च से सत्ताईस जुलाई तक की मैं बात हो रही तो उसमें से कौन सा दिन है जो काउंट नहीं होगा? दो मार्च की तो बात ही नहीं हो रही। आपने तो जो है वो, जैसे आपने बैंक में एफडी करी तो आपने तो तीन मार्च को करी, तो दो मार्च का उससे क्या लेना देना। यस, जैसे जब भी आप, जब भी पैसा आप उधार पे देते हो या जो भी देते हो, तो जो पहला दिन होता है, जैसे अगर आपने मुझे आज अगर मान लो दस हज़ार रुपये उधार पे दिए तो आज का दिन काउंट नहीं होगा, लेकिन जिस दिन मैं आपको सारा चीज़ें लौटाऊंगा वो दिन काउंट होगा। तो अगर यहाँ पे अगर देखें तीन मार्च को आपने जो है डिपॉजिट किया, उधार दिया, जो भी किया, तो तीन मार्च का दिन काउंट नहीं होता, पहला दिन काउंट नहीं होता जिस दिन आपने डिपॉजिट या जो भी कुछ किया है, लेकिन जिस दिन आप निकाल रहे हो तो जो आखिरी दिन होता है वो काउंट होता है। इस तरह के सवालों में सिर्फ एक अंडरलाइंग बेसिक चीज़ यही है कि दिन काउंट करना। ऐसा ना हो कि पूरा तीन भी जोड़ लिया, सब कुछ जोड़ लिया उसमें, तो फिर वो दिन गड़बड़ हो जाएंगे। ऐसे नहीं मिलता इंटरेस्ट, हमेशा अपने को दिन काउंट करने पड़ते हैं। तो चैलेंज है दिन काउंट करना।
यहाँ पर देखें, अगर तीन मार्च को आपने किया था डिपॉजिट या जो भी था, उधार लिया लिया जो भी था, तो तीन मार्च काउंट नहीं होगा। बेसिकली अगर मार्च की बात करें तो मार्च के महीने में इकतीस दिन होते हैं, इकतीस से लेके चार, ये अपने इतने दिन काउंट करने हैं। तो बेसिक नंबर थ्योरी से अगर यहाँ पे मार्च महीने के लिए काउंट करें दिन, तो यहाँ पे होगा थर्टी वन माइनस फोर और इनिशियल ये ऐड करते हैं तो यहाँ पे अपने को प्लस वन लिखना पड़ेगा। ठीक है, ये हो जाएगा अट्ठाईस दिन। मार्च में हो गए अपने अट्ठाईस दिन, यहाँ ब्रैकेट में लिख लेते हैं मार्च, मार्च में अट्ठाईस दिन हो गए। फिर अपना मार्च के बाद अप्रैल तीस दिन का होगा, अपने को जुलाई तक जाना है तो जून इकतीस का होगा। फिर जुलाई की बात करें तो वहां पे अपने को केवल चाहिए सत्ताईस, सत्ताईस तक है ना, वो सत्ताईस क्या छूट गया यहाँ पे, ओह मैं भी तो है यहाँ पे, करेक्ट करेक्ट करेक्ट, एक यहाँ पे एम ए कर देते हैं, में हो जाएगा थर्टी वन का, जून होता है थर्टी का, मार्च अप्रैल मई जून और जुलाई, जुलाई में अपने पूरे सत्ताईसवां दिन भी अपने को काउंट करना है। तो ये अपने टोटल नंबर ऑफ डेज होने चाहिए। पहली जो बस मिस्टेक इनिशियल हो सकती है वो यहाँ पे होगी, ये मार्च में कितने दिन काउंट करें, बस यही एकमात्र चीज़ है जो यहाँ पे इस क्वेश्चन को अपने को थोड़ा सा टिपिकल बना देती है। अब इसको सॉल्व करें अगर, तो यहाँ पे एक इसको दे दे तो आठ और ये आठ मतलब सोलह, कैरी चला जाएगा तीन तीन छः तीन नौ, और यहाँ पे आ गया अपना तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह और दो चौदह, वन फोर्टी सिक्स डेज, इतने दिनों पे आपका ब्याज काउंट होगा। बस ये सबसे पहला इंपॉर्टेंट है यहाँ पे अपने को निकालने का कि जब भी इस तरह का कुछ मंथ के हिसाब से अगर चीज़ें दी हों तो अपने को नंबर ऑफ डेज वहाँ पे निकालने पड़ते हैं कि वो कितने दिन है जहाँ पे आपको ब्याज एक्चुअली देना या लेना पड़ेगा। बस अब इसको अपने को सॉल्व करना है और एसआई निकालना है। सम आपको दिया है पाँच सौ रुपये का, तो जो अपना स्टैंडर्ड simple interest का फॉर्मूला होता है, simple interest equal to principal into rate percent into time upon hundred, वो यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। एसआई अपने को निकालना है, अमाउंट था पाँच सौ, या एक काम करते हैं इसको इरेज कर देता हूँ ना, इतना पार्ट तो समझ में आ ही गया। एसआई निकालना था, प्रिंसिपल है पाँच सौ, रेट परसेंट, अब रेट परसेंट यहाँ पे देखो कुछ नहीं लिखा है तो पर एनम मानेंगे, पर यहाँ पे आप दिन काउंट कर रहे हो, यहाँ पे आप रेट परसेंट पर एनम में ले रहे हो, तो अभी के लिए अगर इसको अगर पर एनम ही लिखें तो यहाँ पे टाइम के लिए मैं क्या करूँ, टाइम, यस, टाइम को हम कन्वर्ट कर देंगे ईयर के हिसाब से। तो अगर 146 डेज हैं तो उसको हम डिवाइड कर देंगे 365 से, 365 से। अब एक कंफ्यूजन ये हो सकता है कि क्या पता लीप ईयर हो, तो यहाँ पे फिर वो डेट इस तरह से लिखी रहेगी जो कि नॉन लीप ईयर रहेगा। लीप ईयर रहेगा तो 366 उसको करेंगे, कुछ नहीं लिखा है तो नॉर्मल ईयर मान के हम उसको चलाएंगे। अब इसको सिंप्लीफाई करने में एक सिंपल सा एक छोटा सा एक चीज़ और है, स्पेशल नंबर होता है अपना 73। 73 यहाँ पे SI CI में इंपॉर्टेंट नंबर हो जाता है। क्यों? क्योंकि अगर इसको 5 से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये अपने को देता है 365। तो जब भी इस तरह के डेज कैलकुलेट करने में आपको कुछ भी दिया जाएगा तो हमेशा वो 73 का मल्टीपल ही होगा। जैसे यहाँ पे 146 है तो 73 इंटू टू है, इससे और बड़ा नंबर आएगा तो सेवेंटी, सेवेंटी थ्री इंटू थ्री हो जाएगा, इंटू फोर हो जाएगा। बस इतने मल्टीपल्स में ही वो आपको रखेंगे, उट उट पटांग नंबर नहीं आएंगे यहाँ पे कि कुछ भी आ गया, 121 आ गया, कुछ अजीब सा आ गया। अगर कैलकुलेट कराना है, सिंपल सा रखना है, यहाँ पे चीज़ें सब कुछ डेसिमल में नहीं है, तो फिर इसी तरह के 73 के मल्टीपल्स में सब कुछ आता है। बस इसको अपने को सिंप्लीफाई कर लेना। तो 73 से ये जाएगा दो बार, ये चला जाएगा 5 बार, ये पूरा 500 कट जाएगा, टू इंटू टेन मतलब 20। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। ओनली चैलेंज जो इस तरह के सवालों में होता है वो होता है डेज काउंट करना। यही चीज़ जब रीजनिंग में कैलेंडर पढ़ेंगे तो वहाँ पर भी यही चीज़ बिल्कुल सेम लॉजिक लगेगा ना, डे काउंटिंग। SI CI में भी ये आता है, भले ऐसा सवाल पहले आपने ना देखा हो लेकिन ये पहले पूछे जाते थे। कंसेप्ट बहुत सिंपल सा है, डेज काउंट करना है, कौन सा डे काउंट होगा कौन सा नहीं होगा। Next option, question number second, sum दे दिया, परसेंटेज दे दिया, अगेन यहाँ पर भी अपने को डे कैलकुलेट करना है। अब इन्होंने स्पेसिफिकली लिख दिया कि बोथ डेज इंक्लूडेड, कुछ नहीं लिखा है तो पहले वाला चीज़ रखेंगे कि पहला दिन काउंट नहीं करेंगे। इन्होंने कह दिया कि भाई दोनों दिन आपको, जिस दिन आपने डिपॉजिट किया वो भी और जब निकाला वो भी, तो माइनस वन वगैरह यहाँ पे अपने को नहीं करना है, पूरी पूरी डेट्स कैलकुलेट कर लेंगे। डेज कितने आ रहे हैं? वन टू टू डेज आ रहे हैं, 122 दिन आ रहे हैं। कैलकुलेट कर लेते हैं इसको भी। 11 मई ना, 11 मई को अपने को यहाँ पे काउंट करना है। मई मंथ में होते हैं 31, थर्टी वन यहाँ पे लिखेंगे ग्यारह और उसमें प्लस वन अपने को यहाँ पे करना पड़ेगा, क्योंकि लोअर वाला जो लिमिट है वो आप काउंट कर रहे हो। ऊपर क्या था, मैंने यहाँ पे थर्टी वन और चार लिखा था, तीन को एक्सक्लूड कर दिया था। तो जो, जब नंबर सिस्टम हमने पढ़ा था तो वहाँ पे एक क्वेश्चन टाइप आता है जहाँ पे हमें लोअर बाउंड और अपर बाउंड होता है। तो जब भी लोअर बाउंड मतलब अगर ग्यारह से आप इकतीस की यहाँ पे बात कर रहे हो और ग्यारह जो है उसको आपने इंक्लूड किया है तो आपको यहाँ पे प्लस वन लगाना पड़ता है। नंबर थ्योरी है तो इसको अगर सॉल्व करेंगे तो ये अपने को देगा इक्कीस। पहले वाले पार्ट में कोई डाउट है क्या इसमें? ना, यहाँ तक तो क्लियर है। तो मई मंथ का यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया, फिर जून में अपने हो जाएंगे तीस, जुलाई में इकतीस, अगर अपने को सितंबर तक जाना है तो अगस्त में भी इकतीस, सितंबर में काउंट करेंगे दस दिन, इतने दिन अपन काउंट करेंगे। अब इसको सम टोटल कर लेते हैं, तो यूनिट डिजिट में एक, एक और यहाँ पे एक, मतलब तीन आ रहा है यहाँ पे, और तीन तीन छः तीन नौ और एक दस और यहाँ पे दो, एक सौ तेईस आ रहा है मेरे कैलकुलेशन से, तो एक सौ बाईस तो नहीं आ रहा। एक दिन आपने कुछ घपला कर दिया, मतलब वो पहले वाले में ही गलती करी होगी, वो पहले दिन को ही, वो फर्स्ट पार्ट में हमेशा सबसे गलती होती है, है ना, कि कब उसको एक्सक्लूड करना है कब इंक्लूड करना है। तो यहाँ पे इन्होंने बोल ही दिया कि इंक्लूड करना है, इसलिए thirty one minus eleven plus one कर रहा हूँ। ऊपर क्या था, उन्होंने कहा था कि कुछ कहा नहीं था, तो उस केस में नॉर्मल जो प्रोसीजर होता है कि पहला दिन काउंट नहीं करना होता है, इसलिए यहाँ पे thirty one minus three plus one नहीं किया, thirty one minus four plus one किया था, क्योंकि thirty one upper bound lower bound था फोर, वहाँ पे तीन तो काउंट ही नहीं करना था। एक सौ तेईस तो अपने दिन हो गए ना, ये तो अपने डेज कैलकुलेट हो गए यहाँ पे। अब अपने को यहाँ पे निकालना है simple interest, तो सेम चीज़ फॉलो करेंगे एसआई के लिए। अमाउंट दिया है सेवेंटी थ्री हंड्रेड, रेट परसेंट है पाँच, पाँच परसेंट मतलब एक बटे बीस होगा, और डेज के लिए हो जाएगा one twenty three divided by three sixty five. Seventy three से ये अपना चला जाएगा सौ बार, सेवेंटी थ्री से ये चला जाता है पाँच बार, ये तो पूरा ही कट जाएगा यहाँ पे, एक सौ तेईस बचेगा, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे होगा करेक्ट। एक सौ तेईस रुपये जो है वो simple interest बनेगा। सारा चैलेंज है बस ये डेज काउंट करने का इस तरह के सवालों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, अब वो प्रिंसिपल निकालना है जो कि पाँच परसेंट एनुअल रेट पे मुझे दो रुपये प्रतिदिन ब्याज देगा और टोटल टाइम पीरियड एक साल है।
नहीं बन रहा? वन फोर सिक्स डबल जीरो आप कह रहे हो, कैलकुलेट कर लेते हैं। इंटरेस्ट वो बोल रहा है कि यार दो रुपये प्रतिदिन मिलना है एक साल तक पूरा ना, मतलब अगर मैं टोटल इंटरेस्ट अपना simple interest देखूं तो दो रुपये प्रतिदिन, टोटल कितने दिन होंगे एक साल में, थ्री सिक्सटी फाइव। ये कैलकुलेट हो गया मेरा simple interest. अब प्रिंसिपल क्या था, पी, वो तो अपने को निकालना है। रेट परसेंट एनुअल है, फाइव परसेंट के हिसाब से दिया है, वो हो जाता है वन बाय ट्वेंटी। टाइम पीरियड एक साल का है तो यहाँ पे लिख लेंगे वन। सब कुछ मैंने ईयर में कन्वर्ट कर दिया, ये भी एक साल में। Simple interest जैसा ऊपर पहले देखा था कि दस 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 आ रहा था हर साल के हिसाब से, तो चाहे साल के हिसाब से देखो, महीने के हिसाब से देखो, दिन के हिसाब से देखो, हर दिन उतना ही आपको ब्याज मिलेगा, वो बिल्कुल फिक्स है क्योंकि आपका प्रिंसिपल फिक्स है। तो अगर दो रुपये पर प्रतिदिन ब्याज मिल रहा है तो एक साल तक में टोटल कितना मिलेगा, two into three sixty five. इस तरह से ही अपना सॉल्व हो जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाई करना है तो बेसिकली यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई, चार से सीधा मल्टीप्लाई कर दें इसको, एक सौ छियालीस, one four six double zero, option number C यहाँ पे हो जाएगा correct. Fourth, in how much time will seventy two will amount to eighty one at simple interest? Rate दिया है सिक्स पॉइंट टू फाइव, समय निकालना है, दो साल आ रहा है आपका। अब यहाँ पे बहत्तर रुपये जो था वो इक्यासी रुपये बन गया, मतलब यहाँ से तो मुझे सीधा बात है simple interest मिल जाएगा जो कि नौ रुपये है। प्रिंसिपल को मैं लेफ्ट हैंड साइड पे ले लेता हूँ, तो यहाँ पे नीचे लिख दूंगा एट्टी वन इक्वल टू, अब यहाँ पे बचा rate percent multiply by time, तो रेट परसेंट है six point two five, six point two five को अगर मुझे कन्वर्ट करना है तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव का ये आधा है ना, ट्वेल्व पॉइंट फाइव का आधा है मतलब ट्वेल्व पॉइंट फाइव होता है वन बाई एट, उसका आधा करेंगे तो वन बाई सिक्सटीन, तो रेट परसेंट की जगह यहाँ पे वन बाई सिक्सटीन लिख सकता हूँ, और यहाँ पे टाइम तो मुझे निकालना है तो यहाँ पे सिंपली मैं टी लिख दूंगा। यहाँ कुछ गड़बड़ हुई अपने से, रेट परसेंट में यहाँ पे सेवेंटी टू आएगा, ये था अपना बेसिक प्रिंसिपल, तो ये चला जाएगा आठ बार, ये इससे चला जाएगा दो बार, उस तरफ जाएगा तो दो साल बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए। बिल्कुल बेसिक बेसिक सवाल है, जस्ट वो simple interest वाला फॉर्मूला लगा के सॉल्व हो जाएंगे। फिफ्थ, दस परसेंट simple interest की रेट है, चार साल बाद इतना अमाउंट मिलता है उसको, तो कितना प्रिंसिपल उसने इन्वेस्ट किया था? पाँच सौ पचास आप कह रहे हो। दस परसेंट simple interest चार साल तक, तो अगर एक फॉर्मूला जो अपना सिंपल सा था कि एसआई की बात करें, P into R percent into T और अपॉन हंड्रेड, तो ये जो होता है इसको हम लोग क्लब कर सकते हैं कि अगर रेट परसेंट दिया है पाँच परसेंट और टाइम पीरियड दिया है दो साल का, तो मैं ये कह सकता हूँ कि दस परसेंट पूरे दो साल का वो मेरा बन जाएगा। तो बस उसी चीज़ को आप फॉर्मूला लिख के भी सॉल्व कर सकते हो, या फिर अगर ये परसेंटेज वाला कंसेप्ट फैमिलियर है, प्रैक्टिस हो गई तो उसको भी कर सकते हैं। दस परसेंट simple interest चार साल तक, मतलब वो हो जाएगा अपना चालीस परसेंट, तो वन फोर्टी अपॉन हंड्रेड मतलब सेवन अपॉन फाइव। या अमाउंट और प्रिंसिपल का रेशियो मिल गया, ये किसके बराबर होगा, सेवन सेवेंटी अपॉन प्रिंसिपल के। ये हो जाएगा वन वन जीरो, पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे five five zero, option number C. Type two, कई बार रेशो की टर्म्स में लिखे होते हैं तो इन्हें सॉल्व करना आना चाहिए। प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशो एक साल के बाद इतना है, रेट परसेंट निकालना है, बहुत आसान है। प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशो है, मतलब बेसिकली आपको यहाँ पे इंटरेस्ट कितना मिला, एक, कितने पे, पाँच पे, वन फाइव को कन्वर्ट करेंगे twenty percent, option number D. Next seventh, बिल्कुल वैसा ही है। प्रिंसिपल और simple interest का रेशो दिया है तीन साल के लिए, मतलब यहाँ पे टाइम पीरियड ध्यान रखना। तीन साल में तीन यूनिट simple interest मिल रहा है, एक साल में कितना मिलता, एक, प्रिंसिपल कितना होता दस, one upon ten, ten percent, option number D. फॉर्मूले में पुट करते तो थ्री अपॉन टेन और फिर यहाँ पे रेट परसेंट इंटू थ्री लिखना पड़ता, वो थ्री नीचे आके इसको कैंसिल आउट कर देता, तो वहाँ पे भी वन अपॉन टेन ही आता। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट।
At some rate of interest for some time. दोनों चीज़ें यहाँ पे नहीं पता, ना रेट परसेंट पता ना टाइम पता है। रेशो और फाइनल अमाउंट का, प्रिंसिपल और फाइनल अमाउंट का रेशो दिया है। फिर तीन साल बाद वापस रेशो और प्रिंसिपल का, प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशो दिया है, रेट परसेंट निकालना है। सब कुछ simple interest चल रहा, तो एक चीज़ मुझे पता है कि प्रिंसिपल जो रहेगा थ्रू आउट सेम रहने वाला है, ये चीज़ अपने को पता है। तो अगर पहले बात करें तो अगर प्रिंसिपल जितना भी टाइम पीरियड था वहाँ पे अगर प्रिंसिपल चार है और अमाउंट जो है वो पाँच हो जा रहा है, बाद में फिर प्रिंसिपल पाँच है और यहाँ पे अमाउंट क्या है सात हो जा रहा है, तो प्रिंसिपल देखो यहाँ पे सेम नहीं है। तो जब प्रिंसिपल सेम नहीं है, simple interest में तो सेम होना चाहिए, तो इसको हम सेम बनाएंगे, इसको हम सेम बनाएंगे। तो पाँच से इस वाले रेशियो को मल्टीप्लाई कर देंगे पूरे को, और इस वाले को मल्टीप्लाई कर देंगे चार से, तो जिस रेशियो पे काम करना है वो हो जाएगा twenty is to twenty five, यहाँ पे हो जाएगा twenty is to twenty eight. अब देखें यहाँ पे after three years at same rate, at same rate of, uh, at same rate ratio, at same rate of interest, ratio of principal and amount became इतना। तीन साल में, तो यहाँ पर भी अगर देखें तीन साल में बेसिकली आपको मिला कितना इंटरेस्ट, तीन, तीन साल में तीन मिला, एक साल में कितना मिलता एक, प्रिंसिपल कितना होता बीस, वन अपॉन ट्वेंटी होता है, परसेंट में कन्वर्ट करेंगे फाइव परसेंट, ऑप्शन नंबर सी। तो मैं स्टार्टिंग में बताया था कि प्रिंसिपल सेम रहेगा थ्रू आउट, एक साल, दो साल, पाँच साल, दस बार, दस साल, पचास साल, कितना भी हो, simple interest है तो प्रिंसिपल मेरा सेम रहेगा। यहाँ पे क्या हो रहा था कि यहाँ पे प्रिंसिपल चार यूनिट को करस्पॉन्ड कर रहा है, यहाँ पे प्रिंसिपल पाँच यूनिट को करस्पॉन्ड कर रहा है, इसलिए रेशो को यहाँ पे मर्ज कर लिया। सेम इंटरेस्ट, यहाँ पे थोड़ा सा थ्योरी है या फिर कह सकते हैं कुछ अपने डायरेक्ट फॉर्मूले हैं। ना, सेम इंटरेस्ट अपना कैसे आएगा, अगर simple interest वाले फॉर्मूले में अपन इसको पुट करें, S I equal to P, P into R into T upon hundred को दो बार यहाँ पे अपन मैच करें, अपने हिसाब से उसको आप, अ, डिड्यूस भी कर सकते हो। फाइनल रिजल्ट जो आएगा, अगर दो के बारे में बात करें, अगर पी वन और पी टू लिखूँ यहाँ पे मैं, P one upon P two, इसका रिवर्स हो जाएगा, यहाँ पे चला जाएगा R two T one T two और R one T one. Cross multiply करेंगे तो क्या होगा, P one R one T one और यहाँ पे P two R two T two. Simple interest वाला ही फॉर्मूला बन रहा है, P into R into T, दोनों को मैं इक्वेट कर रहा हूँ क्योंकि उन्होंने बोला है यहाँ पे सेम इंटरेस्ट जो है वो सेम आना चाहिए। तो जब दो चीज़ें होंगी तो इस तरह से ये अपना फॉर्मूला बन जाएगा। लेकिन अगर दो की बजाय तीन चीज़ें हो जाएं, चार हो जाएं, इस तरह से जब अलग हिस्से हो जाएं, तब फिर हम उसे इसे डिराइव करने में बार बार प्रॉब्लम आएगी। लेकिन एक चीज़ अगर देखें तो ये इसके एक कह सकते हैं कि इनवर्स प्रोपोर्शन में जा रहा है, इस तरह से इसे देख सकते हैं। तो जब भी दो या दो से ज़्यादा होगा तो उसके लिए जो डायरेक्ट चीज़ हम लोग लिख सकते हैं, प्रिंसिपल अगर हम तोड़ें तो पी वन पी टू, तीन के लिए केस के लिए देख लेते हैं, P one P two P three, ऐसे पी फोर भी होगा तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अपने को पता है कि यहाँ पे जो लिखना है अपने को वो उसके इनवर्स प्रोपोर्शन में आना चाहिए। जब यहाँ पे सेम आप इंटरेस्ट कह रहे हो तो one upon R one T one is to one upon R two T two, one upon R three T three. Fourth होता तो उसको भी इसी तरह से रेशो में लिख लेते। जो प्रिंसिपल का रेशो होगा वो इनके रेट और टाइम के मल्टीप्लिकेशन के इनवर्स में फॉलो करेगा। तो जब भी यहाँ पे सेम इंटरेस्ट की बात होगी तो हम लोग हमारे दिमाग में ये वाला रेशो आना चाहिए, अच्छा सेम इंटरेस्ट है मतलब प्रिंसिपल का जो डिवीजन है उनका जो आपस का जो रेशो रहेगा वो इनके रिवर्स आर और टी के मल्टीप्लिकेशन के रिवर्स रेशो में जाएगा। तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी, इसको लिख लेना। अब इस सवाल को देखो, बिल्कुल यही कंसेप्ट है यहाँ पे, इसको अपने को सॉल्व करना है। सम है इतने का, इसको दो हिस्सों में आपने डिवाइड किया है। एक साल में कुछ हिस्सा आपने आठ परसेंट पे रखा, कुछ हिस्सा आपने छः परसेंट पे रखा, इंटरेस्ट दोनों में आपको सेम मिलने वाला है। और हमें यहाँ पे निकालना है कि इंटरेस्ट कितना होता हर एक हिस्से में। तो इंटरेस्ट निकालने से पहले प्रिंसिपल का वो अपने को पता होना चाहिए, प्रिंसिपल का डिवीजन कितना होता है। 1750 को दो अलग अलग प्रिंसिपल में तोड़ा, एक हिस्से को आठ परसेंट पे रखा, दूसरे हिस्से को छः परसेंट पे रखा, और एक साल के अंत में आंसर क्या आ रहा है आपका 120 आ रहा है। तो एक साल के अंत में वहाँ पे जो simple interest है दोनों पे सेम हो जाना, तो ये वाला फॉर्मूला एग्जैक्टली अपना यहाँ पे लग जाएगा।
पहले केस में आठ परसेंट एक साल, मतलब यहाँ पे होगा आठ। दूसरे केस में छः परसेंट एक साल, सिक्स इंटू वन अगेन यहाँ पे हो जाएगा सिक्स। इसको इसी स्टेप पे सिंप्लीफाई कर दें, दो से चार ये हो जाएगा तीन। पूरे को इसको बारह से अगर मल्टीप्लाई कर दें तो ये रेशो अपने को मिल जाएगा थ्री इज टू फोर का। ये रेशो में वो कन्वर्ट हो जाता है ना। अब ये जो प्रिंसिपल का रेशो है, समेशन किसके बराबर होगा, टोटल के बराबर, मतलब तीन और चार, सात की जो वैल्यू है वो करस्पॉन्ड करती है वन सेवन फाइव जीरो को। तो एक यूनिट की किसको करस्पॉन्ड करती है, सात से देखें तो दो बार और फिर पैंतीस मतलब पाँच और यहाँ पे जीरो, एक हिस्सा टू फिफ्टी को करस्पॉन्ड करता है। तो अगर मुझे प्रिंसिपल निकालने हैं दोनों तो तीन किसको करेगा, थ्री इंटू टू फिफ्टी, ये वाला हिस्सा कितना करेगा, फोर इंटू टू फिफ्टी। तो पहला हो जाता सात सौ पचास, दूसरा हो जाता एक हज़ार, समेशन हो जाता टोटल सत्रह सौ पचास। इस तरह से हमने प्रिंसिपल मिल गया। उन्होंने पूछा है तो इंटरेस्ट ऑन ईच पार्ट, हर एक पार्ट पे कितना इंटरेस्ट मिलेगा। तो चाहे तो मैं थ्री इंटू टू फिफ्टी करके उसका आठ परसेंट निकाल लूँ या फिर फोर इंटू टू फिफ्टी करके उसका छः परसेंट निकाल लूँ। दूसरा वाला ऑप्शन बेटर है क्योंकि चार को ढाई सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो अपने को देगा एक हज़ार, इसका मुझे छः परसेंट निकालना है तो सिक्स अपॉन हंड्रेड, ये अपने को देगा साठ। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। डी जो आप बता रहे हो, एक सौ बीस जो आप बता रहे हो, वो दोनों का मिल जाता है, दोनों का टोटल simple interest. यहाँ पे उन्होंने बोला है ईच पार्ट ना, प्रत्येक भाग पर, इसलिए करेक्ट आंसर होगा सिक्सटी। वन ट्वेंटी टोटल होता। टेंथ, कुछ अमाउंट है, तीन लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है, परसेंटेज अलग अलग है, टाइम पीरियड अलग अलग है, जस्ट उसी फॉर्मूले को यूज करना है। Simple interest received by each friend is equal, option number D तीन सौ तीस आ रहा है। कैलकुलेट कर लेते हैं। तो पहले वाले की बात करें, एक परसेंट तीन साल के लिए, मतलब यहाँ पे वन इंटू थ्री तीन लिख लेंगे, फिर दो परसेंट दो साल के लिए मतलब चार, और तीन परसेंट एक साल के लिए मतलब तीन। इस तरह का रेशो आ रहा है, तो इस पूरे रेशो को अपन बारह से मल्टीप्लाई कर दें तो ये हो जाएगा चार, ये तीन और ये चार, फोर थ्री फोर, ये पी वन पी टू और पी थ्री का रेशो मिल जाएगा। सम टोटल करें तो ये ग्यारह यूनिट आ रहा है, ग्यारह यूनिट करस्पॉन्ड कर रहा है टोटल अमाउंट वन टू वन जीरो को, एक यूनिट करस्पॉन्ड करता है वन वन जीरो को। निकालना किसके लिए, find money given to second friend, second friend तीन है, तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है।
अगला कंसेप्ट है सेम अमाउंट का। ऊपर जो था वो था सेम इंटरेस्ट, सेम इंटरेस्ट हो रहा था तो उसके लिए हमने फॉर्मूला डिराइव कर लिया। अब अमाउंट की बात करें तो अमाउंट के केस में क्या होता है, अगर simple interest का फॉर्मूला होता है P into R into T upon hundred, amount के लिए हम लिखते हैं इसको प्रिंसिपल उसमें अपने को ऐड कर देना है plus principal plus R plus into into R percent into T upon hundred. अब प्रिंसिपल बेसिकली खुद का क्या होता है, हंड्रेड परसेंट होता है ना, इस, इसलिए इसको हम लिख सकते हैं हंड्रेड परसेंट, पूरे अमाउंट खुद का हंड्रेड परसेंट होता है। तो अगर इसी, इसी चीज़ को वापस पहले वाले फॉर्मूले की तरह देखें तो अल्टीमेटली जो अपना यहाँ पे फॉर्मूला निकल के आएगा वो होगा, अगर तीन के केस को देख लें, P one P two P three, again यहाँ पर भी वही रहने वाला है वन अपॉन, अब यहाँ पे बस चेंज हो जाएगा कि hundred plus R one T one, यहाँ पे one upon hundred plus R two T two, यहाँ पे one upon hundred plus R three T three. ये हंड्रेड यहाँ पे एक्स्ट्रा जुड़ जा रहा है क्योंकि अब की बार क्या हो रहा है, अमाउंट सेम होने थे। जब प्रिंसिपल, अ, सब, अ, हमें सिर्फ इंटरेस्ट सेम करना होता है तो केवल आर वन आर और टी का मल्टीप्लीकेशन देखते हैं, जब अमाउंट भी लेना है तो उसमें हंड्रेड अपने को यहाँ पे बस जोड़ना पड़ता है। ये फॉर्मूला बन गया अपना जब सेम अमाउंट हो उस केस के लिए। बस इस चीज़ को यहाँ पे अप्लाई कर दो। ऑप्शन ए आ रहा है आपका, इसी में लिख लेते हैं। अ, दो हिस्सों में यहाँ पे करना है तो तीसरे हिस्से का काम नहीं है, इसको मिटा दें। पहला हिस्सा चार परसेंट पाँच साल, फोर इंटू फाइव ट्वेंटी, यहाँ पे हंड्रेड प्लस ट्वेंटी मतलब वन ट्वेंटी, इस हिस्से में मैं लिख दूंगा वन ट्वेंटी। फिर दूसरा हिस्सा ट्वेंटी परसेंट तीन साल के लिए, मतलब ये हो जाता साठ और सौ जोड़ना है मतलब एक सौ साठ, ये हो जाएगा एक सौ साठ, जीरो वगैरह काट दो, चार से तीन ये हो जाएगा चार बार, अगेन बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये फोर इस टू थ्री का रेशियो अपने को दे देगा। फाइंड द बिगर पार्ट, तो सात की वैल्यू अपने को दे रखी है इक्कीस सौ, एक की वैल्यू हो जाती तीन सौ, बड़ा वाला पार्ट चौथा हिस्सा मतलब four into three twelve, option number A बिल्कुल करेक्ट है। इसी में ये वाला सवाल, ये सीजीएल का पूछा हुआ सवाल है प्रीवियस ईयर में।
पंद्रह हज़ार आठ सौ साठ का अमाउंट है, तीन बेटों में बांटा है उसको, अमाउंट सेम मिलेगा उनको, अलग अलग रेट परसेंट तो सेम है, टाइम पीरियड अलग अलग है। ऑप्शन में नंबर बड़े बड़े दिख रहे हैं। रेट ऑफ परसेंट तो सब में पाँच परसेंट ही है, टाइम अलग अलग है। लेकिन तो पहले वाले की बात करें, पाँच परसेंट दो साल, पाँच परसेंट दो साल और उसमें सौ अपने को जोड़ना है, मतलब एक सौ दस। दूसरे केस में पाँच परसेंट तीन साल के हिसाब से मतलब पंद्रह, सौ जोड़ देंगे तो एक सौ पंद्रह। तीसरे में पाँच परसेंट चार साल मतलब बीस और सौ जोड़ देंगे तो एक सौ बीस। ये रेशो यहाँ पे निकल के आ जाएगा। इसको पाँच से इसी स्टेप पे सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो दो बार और फिर दो बार, ये चला जाएगा तेईस बार, ये पाँच ज़्यादा है तो चौबीस बार। ये अपना प्रिंसिपल का रेशो निकल के आ गया पी वन, पी टू और पी थ्री का, one upon twenty two, one upon twenty three, one upon twenty four. अब उन्होंने बोला है कि find the ratio in which the amount was invested. Ratio पूछा है तो यहाँ तक सवाल ठीक है, अगर रेशो के बाद वो बोलता कि अमाउंट बताओ तो फिर ये ज़्यादा कैलकुलेटिव हो जाता। तो अपने को तो सिर्फ रेशो तक निकालना है। कौन सा बता रहे हो आप? डी आ रहा है, चेक कर लेते हैं। अब इसका सब कुछ आ रहा है twenty two, twenty three, twenty four, तो कुछ सॉर्ट आउट मतलब कैंसिल आउट तो होगा नहीं। तो पी वन की अगर बात करें तो वो हो जाएगा twenty three into twenty four, P two हो जाएगा twenty two into twenty four, P three के लिए लिखेंगे twenty two into twenty three. नहीं, इसमें बाईस नहीं आएगा, इसमें तेईस नहीं आएगा, इसमें चौबीस नहीं आएगा। अब इसमें देखें तो दो से सिंप्लीफाई हो रहा है ये, ये बारह, इसको लिख दो ग्यारह, इसको लिख दो ग्यारह। अब इतना हिस्सा अपने को सिंप्लीफाई करना है। तो यहाँ पे अगर देखें तो टू, सिक्स और फोर बीच में आना चाहिए, एक ही में आ रहा है। यहाँ पे चेक करें तो टू, फाइव और थ्री लास्ट में आना चाहिए, ये वाला सेटिस्फाई कर रहा है, ऑप्शन नंबर डी वही अपना करेक्ट हो जाता है। इस स्टेप के बाद अगर वो अपने से अमाउंट पूछ लेता तो इन तीनों को अपने को सम करना पड़ता, वो फिर यूनिटरी मेथड लगाते इसके लिए, और फिर जिसके लिए भी पूछता वो निकालते, तो वो बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव हो जाता है। यहाँ तक अगर पूछ रहा है तो ठीक है, रेशो अगर वो पूछ रहा है तो रेशो तो आराम से हम निकाल सकते हैं, उसके बाद एक्चुअल अमाउंट पूछने लगे तो फिर वो कैलकुलेटिव हो जाएगा।